नमस्कार दोस्तों, जय माँ लक्ष्मी। दोस्तों 2023 में धनतेरस कब है, दिवाली कब है, जानेंगे आगे इस वीडियो में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी दिवाली की साफ सफाई, धनतेरस की साफ सफाई हर घर में जोरों शोरों से चल रहा है और इसी साफ सफाई के चक्कर में जाने अनजाने में कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें बाहर फेंक देते हैं जो माँ लक्ष्मी से जुड़ी हुई चीज़ें होती है, जिसके कारण माँ लक्ष्मी रुष्ट होकर के हमारे घर से बाहर भाग जाती हैं और दरिद्रता घर आ जाती है। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको भूल करके भी आपको अपने घर से बाहर बिल्कुल भी नहीं फेंकना है साफ सफाई करते समय। दोस्तों देखिए, हम अपने घर की साफ सफाई क्यों करते हैं? ताकि हमारा घर साफ हो और माँ लक्ष्मी का आगमन हो और हमारे घर में सुख समृद्धि धन दौलत सब आए। लेकिन हम जाने अनजाने में कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसके कारण हमारे घर से लक्ष्मी ही भाग जाती है और दरिद्रता घर आ जाती है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको दिवाली की साफ सफाई करते समय बिल्कुल भी भूल करके भी नहीं फेंकना है। जब भी आप मंदिर की साफ सफाई करते हैं और साफ सफाई करते समय अगर आपके मंदिर में लक्ष्मी गणेश जी की कोई सा भी पुरानी फोटो, कैलेंडर, प्रतिमा मिल जाए और आपको ऐसा लगता है कि इस बार अपने मंदिर को अच्छे से सजाऊंगा, एक्स्ट्रा लक्ष्मी गणेश जी हैं, इन्हें मैं ले जा कर के विसर्जन कर देता हूँ, तो बिल्कुल भी भूल करके भी ये गलती मत कीजिएगा लक्ष्मी पूजा से पहले, क्योंकि आपने पूरे साल लक्ष्मी गणेश जी को प्रतिमा को पूजा किया है और लक्ष्मी पूजा से पहले अगर आप कोई सा भी लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा को विसर्जन करते हैं तो माँ लक्ष्मी रुष्ट होकर के हमारे घर से बाहर चली जाती है। कब विसर्जन करना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। ये नहीं कह रही हूँ कि एक ही भगवान के ढेर सारा फोटो प्रतिमा रखनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं रखनी चाहिए, एक ही रखना चाहिए। लेकिन विसर्जन करने का भी नियम विधि और दिन होता है। आपको क्या करना है कि इस साल लक्ष्मी पूजा पे जब भी आप लक्ष्मी गणेश जी के नया प्रतिमा लेके आएंगे तो लक्ष्मी पूजा वाले दिन पुराने जितने फोटो कैलेंडर हैं सभी को और नए वाले को सभी को एक जगह करके पूजा कर लीजिएगा विधि विधान से। उसके बाद आप बोल दीजिएगा पुराने वाले को कि मैं आप लोगों के कल विसर्जन कर दूंगा या कर दूंगी, और लक्ष्मी पूजा के दूसरे दिन जो सेकंड दिन होता है उस दिन ले जाकर के आप सभी को विसर्जन बहते हुए गंगा में प्रवाह कर दीजिएगा। नदी हो, नहर हो, कहीं पर भी आप बहते हुए पानी में विसर्जन कर दीजिएगा। इससे इससे क्या होगा कि माँ लक्ष्मी आपसे नाराज़ नहीं होगी, जो आपके नए वाले प्रतिमा होगा उसी में विराजमान हो जाएगी। दूसरी चीज़ क्या है, जब भी आप मंदिर की साफ़ सफाई करते हैं और आपको कभी भी गोमती चक्र दिखाई दे दे और आपको लगे कि अब इसके काम नहीं है, इसे मैं बाहर फेंक देता हूँ, तो भूल करके भी आप मत फेंकिएगा, उसे संभाल के रखिएगा, क्योंकि गोमती चक्र भी माँ लक्ष्मी का एक स्वरूप होता है और इसे फेंकना शुभ नहीं होता है। तो आप ये सब छोटी-छोटी अगर चीज़ों को आप समझ लेते हैं तो आपके घर में कभी भी धन दौलत की कमी नहीं होती है। आप रख दीजिए उसे धो करके गंगा जल से एक ड्रॉर में या फिर कहीं पर भी लाल कपड़ा में बांध के रख सकते हैं, बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। देखिए तीसरी चीज़ क्या है कि देखिए जब भी आप अपने पूरे घर की साफ़ सफाई करते हैं और साफ़ सफाई करते समय आपको ऐसा लगता है कि ये झाड़ू जो है ना पुराना हो गया, घिस चुका है, अब तो लक्ष्मी पूजा से पहले आती है धनतेरस और धनतेरस के दिन मैं नया झाड़ू लेके आने वाली हूँ, अब इस झाड़ू को कोई काम नहीं है, मैं फेंक देती हूँ। तो देखिए दोस्तों, लक्ष्मी पूजा से पहले आपको झाड़ू घर से बाहर निकाल के नहीं फेंकना है, चाहे कोई सा भी दिन हो। वैसे तो संडे और मंगलवार के दिन बिल्कुल भी झाड़ू नहीं फेंकना चाहिए, कभी भी साल में बारहों दिन, लेकिन लक्ष्मी पूजा के दिन आपको कोई सा भी दिन नहीं फेंकना है। जैसे लक्ष्मी पूजा का कार्तिक महीना चल जाता है, वैसे ही आपको घर से लक्ष्मी वाली झाड़ू बिल्कुल भी नहीं निकाल के फेंकना है, नहीं तो माँ लक्ष्मी नाराज़ हो जाती है। चलिए अब चौथी चीज़ आपको मैं बता देती हूँ कि क्या नहीं फेंकना है। दोस्तों अगर आपके मंदिर में कोई सा भी ऐसा लाल कपड़ा है जिसे आप माता के नाक मुंह पोंछने के लिए रखते हैं या फिर मंदिर की साफ़ सफाई के लिए रखते हैं और आपको लगता है कि इस कपड़े को मैं फेंक देता हूँ या फिर माता की चुनरी है, तो आप बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। अगर आपको नया ही लेके आना है कपड़ा तो उस कपड़े को क्या कीजिए कि बांध करके एक साइड रख दीजिए, क्योंकि कपड़ा में कुछ नहीं लगा हुआ होता है, धो करके रख सकते हैं। और जब लक्ष्मी पूजा ख़त्म हो जाएगा तो आप फूल माला के साथ उसे प्रवाह कर सकते हैं, लेकिन पहले मत फेंकिएगा, घर से बाहर मत निकालिएगा लाल कपड़ा। ये हो गया। अब चलिए मैं आपको पांचवी चीज़ बता देती हूँ कि भूल करके भी आपको अपने घर से नहीं फेंकना चाहिए। पांचवी चीज़ है कि जब भी आप अपने अलमारी की साफ़ सफाई करें तो कोई सा भी आपको पुराना सिक्का दिख जाए, दस पैसे, बीस पैसे, एक पैसे, तो आप लोग भूल करके भी उस सिक्के को बच्चों को खेलने के लिए मत दीजिएगा, बाहर मत फेंकिएगा। आप आराम से साफ़ सफाई कीजिए और उस सिक्के को वापस रख दीजिए। सबसे पहली बात कि जो पुराने सिक्के हैं ना, उनका डिमांड अभी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अगर आप चाहें तो उन दस पैसे, बीस पैसे सिक्के को नेट पे डाल करके ज़्यादा पैसा भी कमा सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये हो गया कि पुराने सिक्के में भी माँ लक्ष्मी का वास होता है, नए में भी होता है, लेकिन पुराने में ज़्यादा माता के लगाव होता था, तो इसलिए आपको बिल्कुल भी पुराने सिक्के को फेंकना ही नहीं चाहिए।
जैसे कि बहुत लोग फेंक देते हैं, ये कर देते हैं, तो आपको नहीं फेंकना है। देखिए एक चीज़ और यहाँ पे बताना चाहती हूँ, अगर आपके पास लक्ष्मी गणेश जी की पुरानी सिक्का है तो उसे आप चेंज बिल्कुल भी मत कीजिएगा लक्ष्मी पूजा पे। अगर आपको सिक्का ही लेना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन और कोई चीज़ लेना हो, जैसे आपको खुद की ज्वेलरी लेना हो या कुछ भी लेना हो, तो ये गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा, नहीं तो बहुत बड़ा दोष पाप लगता है। क्योंकि लक्ष्मी सिक्का पे जो है ना लक्ष्मी और गणेश जी की प्रतिमा बनी होती है, तो आप लोग ना ही चेंज करवाएं तो अच्छा होगा। नया खरीद के ला सकते हैं और नहीं है तो उस सिक्के को ही आप पूजा कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये थी छोटी-छोटी सी कुछ गलतियां जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है लक्ष्मी पूजा से पहले। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक पक्का कीजिएगा, चैनल पे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
चलिए अब जानते हैं कि 2023 में धनतेरस और लक्ष्मी पूजा कब है। देखिए 2023 में धनतेरस 10 तारीख शुक्रवार के दिन है और लक्ष्मी पूजा 12 तारीख रविवार के दिन है दोस्तों।